एपल की तो अपने आईफोन 14 सीरीज आ चुके है अगर हम इसके टक्कर की बात करें तो Samsung की S सीरीज आती है तो Samsung की बहुत जाद S23 सीरीज आने बाली है और उसके बहुत जाद अमेजिंग लीक्स निकल के आ चुके है तो आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा Samsung S23 में आपको क्या क्या मिलने वाला है और जो लीक्स है वो 99% एकुरेटरी रहने वाला है क्यों बहुत जादा रिलाइवर लीकस के तुरू हमने वो लीक्स निकाले है तो देखते हैं इस वीडियो में Apple का iPhone 14 Pro Max या फिर Samsung S23 Ultra जादा अच्छा रहने वाला है सबसे पहले गाइस दोनों फोन की सीरीज की बात करें तो Apple में हमें iPhone 14, 14 Plus, 14 Pro और 14 Pro Max देखने को मिलता है और Samsung की बात करें तो Samsung S23 में हमें Samsung S23 देखने को मिलेगा Samsung S23 Plus देखने को मिलेगा और Samsung S23 Ultra देखने को मिलेगा तो यह यह हमें variant देखने को मिलेगे पर अब बात करते हैं दोनों के looks and design की पहले हम अगर Apple की बात करें Apple ने इस बार कुछ नेया लेके नहीं आया है डिजाइन बिल्कुल सेम है हमारा iPhone 13 सीरीज की तरह तो मुझे भी personally कुछ नेया फील नहीं आ रहा है कि मैंने एक नेया iPhone लिया है बस एक dynamic island देखाई देता है जब front से देखना हूँ इसके अलावा जो in hand feel है और जो look wise लगता है देखने में phone वो बिल्कुल ऐसा लगता है कि मैं पुराने वाले phone यूज करूँ डेड़ लाख रुपे खर्चने के बाद भी ऐसा नहीं लग रहा कि मैंने एक नया phone लिया है बाकि आपकी क्या रहा है अगर आपने अप्ग्रेड कि iPhone 13 से iPhone 14 में आपको कैसा लग रहा है आप बता सकते हो नीचे comment section में अब बात करतें Samsung की Samsung के S23 की design में भी में changes देखने को नहीं मिलेंगे सिर्फ improvement देखने को मिलेगी जो Samsung S23 Ultra है वो आपको Samsung S22 Ultra की तरह है देखने को मिलेगा बस उसका जो in hand feel है उसको Samsung थोड़ा improve कर देगा थोड़ा in hand feel में जो edge corners वगए रहा है जब आप phone को हाथ में पकड़ोगे तो आपको ज़्यादा अच्छा feel होगा ज़्यादा comfort feel होगा पर जो हमारा Samsung S23 है और S23 Plus उसके design को थोड़ा से change करने वाला है तो कुछ इस तरह से लगने वाला है हमारा Samsung S23 और S23 Plus यहाँ पर हो सकता है कि Samsung fan भी design को लेकर कहें कि Samsung design design भी थोड़ा change कर देता तो अच्छा रहता पर design में ज्यादा कुछ changes देखने को नहीं मिलेंगे और जो Samsung S23 series है इसके cases already China में बनना सुरू हो चुके हैं China अलगी level पर चलता है China में इसके cases बनना सुरू हो चुके हैं और इसके tempered glass भी इसका अगर अब tempered glass भी तो उससे पता लगता है कि हमें S23 में ultrasonic fingerprint देखने को मिलेगा जो कि काफी सही है बस Samsung इस बार next generation यूज करने वाला है ultrasonic fingerprint में तो वो काफी जादा fast है और थोड़ा जादा area cover करता है और Apple में हमें Apple की face ID देखने को मिलती है है काफी जाद secure है काफी जाद fast है पर इसमें भी कुछ ultrasonic जैसा लेकर आ जाता है Apple fingerprint type कुछ in display वाला तो काफी जाद अच्छा रहता मैं face ID को बुरा नहीं कहूंगा पर काफी जगा पर लगता है कि face ID की जगा एक fingerprint भी दे देते तो अच्छा रहता मुझे पता है आप अच्छा लोग इस बात को लेकर agree होंगे देखो मैं यह नहीं कर रहा हूं कि face ID रात को वर्क नहीं करती है पर अगर आपने रात में iPhone को unlock करना है तो पहले इसकी स्क्रीन की लाइट आपके आँख पर पड़ेगी चेहरे पर पड़ेगी तो थोड़ी इरिटेशन ही होती है तो उस बज़े से मुझे अच्छा नहीं लगते है यह face ID अब डिस्प्ले की बात करते है iPhone की जो इस पर डिस्प्ली आई यह बहुत जादा तगड़ी डिस्प्ल करने वाला है मतलब Apple से भी ज्यादा Apple खुद Samsung से डिस्प्ले लेता है फिर उसके बाद और तगड़ी बनाके अपने फोन में लगा देता है पर Samsung पीछे रहने वाले नहीं है Samsung और भी ज्यादा brightness देने वाला है ऊपर से Samsung के डिस्प्ले में हमें colors ज्यादा बाइब्रेंश दे देगा जिससे इन हैंड फिल ज्यादा अच्छा हो जाएगा और आब बात कर लेते कैमरा आज की तो इस बार एप पल इतने ज्यादा टाइम के बाद 48 मेगा पिक्सल का कैमरा लेकर आया अपने आइफोन 14 प्रो और मैक्स में इसे यूज करने के लिए आपको रो मोड ओन कर आपको पता है इस बार 200 मेगा पिक्सल लेकर आने वाले अपने एस 23 में जिससे फोटो तो नेक्स लेवल आने वाले है क्योंकि सैमसंग के फोन की कैमरे से जब आप फोटो क्लिक करते हो सच में काफी अच्छी आउटपूट आती है और वीडियो के मामले हमारा आइफोन का मुकाबला नहीं क्योंकि आइफोन से रिकॉर्ड की वीडियो बहुत जाथ तगड़ी आती है तो यहाँ पर एस 23 में हमें तीन तरह के मोड देखने को मिलेंगे एक तो आप 12.5 मेगविक्सल का फोटो क्लिक कर सकते हो तीसरा हमारा 200 मेगविक्सल जो कि F1.7 अपर्चल के सा 23 Ultra और बाकि Space Zoom तो मिलता है 100X का मतलब पहले से कैमरा और वी जादा इंप्रूब कर देगा जो सैमसंग अपना जूम लेके आता है और फोटो क्वाल्टी जाद तगड़ी लेके आता है और जो सैमसंग का अपना सिनेमेटिक मोड है उसमें एड़ जादा इंप्रूब होने सैमसंग का सैमसंग का सिनेमेटिक मोड है ज्यादा तगड़ा हो सकता है तो आइफि क्यूंद का विडियो बहुत जल्दा आने वाली है तो आप सबस्क्राइब कर लो चैनल को आइफोन 14 प्रो मैक्स का आप कैमेरा रिभ्यू देखने चाले तो और लीक की को डिकलन के ज्यादा डिटेल देखने को मिलेगी और Megapixel ज्यादा होने की विससे S23 Ultra का भी आपको जो camera का bump है वो भी ज्यादा देखने को मिलेगा अब next leak की बात करें तो Samsung इस बार एक बहुत अच्छा काम करने वाला है iPhone में हमें satellite connectivity मिलती है पर बहुती limited countries में US Canada जैसे country में इंडिया में यह नहीं है तो कुछ फाइदा नहीं है feature होते हुए भी हम उसका यूज नहीं कर पाएंगे पर Samsung S23 में हमें satellite communication मिलने वाला है जो कि हर country में available कर आने वाला है Samsung लीक्स तो यही कहते है तो फिर Apple user को हो सकता है कि यह बात बुरी लगे मुझे भी थोड़ी बुरी लगी अगर यह feature इंडिया में होता और बाकी में भी तो काफी अच्छा रहता है जो हमने अपक्डेट के लिए पैसा दिया है तो फिर कहीं न कहीं उसका यूज भी कर पाते हैं पर नहीं कर पा रहे हैं तो यह बात मुझे आपको साइमसंग की अच्छी लगी इसके लावा सैमसंग में आपको दोधेज और मिल जाते हैं तो आपको सब्सक्राइब से आपको अप्ट से तो जाले मिलने वाले 45 वाट की आपको फास साजिंग मिल जाएगी पर हाँ एपल बैटरी बैक नहीं है यह बैटरी बैक आलता है हमारा S22 से बागी देखते हैं S23 में क्या कमाल करते हैं कितनी अच्छे लेगी आता है कि वह बहुत बड़ा रोल रहता है तो यह कुछ लीक्स है हमारे सैंपसंग का S23 लंटरडडर तो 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 आप को अएषवां बता सकते हो आपको साइफ एक्षीछ लगते हैं यह ऐसी लगती है मिलते आले बने जपी लिए कि ने बीया पर वेख व्क्रियो है वाए पर आजाओ प्धिए दे ऐ। इस वीडिए आ है झाल झाल